जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है Seibei Classes में। आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं अम्ल, क्षारक एवं लवण चैप्टर को। ये लेक्चर नंबर पाँच हो जाएगा। आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे अम्ल एवं क्षारक के विलयन कितने प्रबल होते हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे अम्ल एवं क्षारक के विलयन कितने प्रबल होते हैं। उसके बाद हम लोग जानेंगे लवण के संबंध में अधिक जानकारी। उससे पहले हम लोग जानते हैं पीएच स्केल। पीएच स्केल क्या होता है? तो पीएच स्केल ऐसा स्केल जो किसी विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन आयन यानी H प्लस आयन की सांद्रता ज्ञात करके उसका पीएच मान बताता है, उसे पीएच स्केल कहा जाता है। ठीक है, उसके बाद आगे हम लोग जानते हैं पीएच स्केल में जीरो से लेकर चौदह तक संख्या अंकित होती है। कुछ इस प्रकार से होता है पीएच स्केल। ये जो आप देख रहे हैं सात से ये सेट जीरो तक, ये होता है अम्ल। मतलब पीएच स्केल में सात से नीचे जितना भी है ये अम्ल के लिए है पीएच मान, और सात से जो ऊपर है चौदह तक ये क्षारक के लिए पीएच मान है, और ये जो सात आपको दिख रहा है ये उदासीन विलयन के लिए पीएच मान है। नोट करके आप लिखना है उदासीन विलयन का पीएच मान सात होता है। उसके बाद आपको लिखना है नोट करके सात से कम अम्लीय विलयन का पीएच मान होता है। उसके बाद आपको लिखना है नोट करके सात से अधिक क्षारीय विलयन का पीएच मान होता है। ठीक है, उसके बाद आपको ये देख लेना है, एक तरफ पदार्थ लिखना है, एक तरफ पीएच मान लिखना है और इसे याद कर लेना है। जठर रस का पीएच मान कितना होता है? एक पॉइंट दो। नींबू रस का पीएच मान दो पॉइंट दो, शुद्ध जल का पीएच मान सात, रक्त का पीएच मान सात पॉइंट चार, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच मान दस, सोडियम हाइड्रोक्साइड का पीएच मान चौदह। ये ऑब्जेक्टिव में आता है, इसलिए इसे याद जरूर कर लेना। उसके बाद हम लोग देखते हैं प्रबल अम्ल। जो अम्लीय विलयन अधिक मात्रा में H प्लस आयन देता है उसे प्रबल अम्ल कहते हैं। ठीक है, उसके बाद हम लोग देखते हैं दुर्बल अम्ल। जो अम्लीय विलयन कम मात्रा में H प्लस आयन देता है उसे दुर्बल अम्ल कहते हैं। उसके बाद हम लोग देखते हैं हमारा शरीर जो है वो सात दशमलव जीरो से सात दशमलव आठ पी एच परास के बीच काम करता है। ये भी लिख लेना है। इसमें मान लो अधिकतर सब क्वेश्चन आंसर ही है, इसलिए सबको लिखते जाना है वीडियो रोक रोक के, नहीं तो इसका PDF भी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। व्हाट्सअप चैनल का लिंक है, वहीं पे इसका PDF डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद अम्लीय वर्षा, तो अम्लीय वर्षा किसे कहा जाता है? जब वर्षा जल का पीएच मान पाँच पॉइंट छः से कम हो जाता है तो उसे अम्लीय वर्षा कहते हैं।
उसके बाद आपको देखना है ये जो प्राकृतिक स्रोत है और इधर अम्ल है, ये भी याद कर लेना ऑब्जेक्टिव के लिए। सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है? एसिटिक अम्ल। संतरा में सिट्रिक अम्ल, इमली में टार्ट्रिक अम्ल, टमाटर में ऑक्सैलिक अम्ल, दही में लैक्टिक अम्ल, नींबू में सिट्रिक अम्ल, चींटी का डंक में मेथेनोइक अम्ल और नेटल का डंक में भी मेथेनोइक अम्ल पाया जाता है। इसे हमेशा याद रख लेना ऑब्जेक्टिव के लिए। अब आगे देखते हैं दंत क्षय। तो दंत क्षय क्या होता है? जब हम भोजन करते हैं तो हमारे मुंह में बचे हुए खाद्य पदार्थ जो रहता है वो अम्ल का निर्माण करता है, जिससे मुंह का पीएच मान 5.5 से कम हो जाता है और हमारा दांत संक्षारित होने लगता है। इसी प्रक्रिया को दंत क्षय कहते हैं। ठीक है, उसके बाद अब हम लोग जानेंगे लवण के संबंध में अधिक जानकारी। सोडियम क्लोराइड साधारण नमक का उपयोग। ठीक है, सोडियम क्लोराइड जो है जिसे साधारण नमक भी कहा जाता है, इसका उपयोग के बारे में जानेंगे। इसका सूत्र होता है NaCl। सबसे पहला उपयोग है भोजन में। सोडियम क्लोराइड का उपयोग भोजन में किया जाता है। उसके बाद इसका उपयोग किया जाता है बेकिंग सोडा एवं वॉशिंग सोडा बनाने में। क्लोरोक्षार प्रक्रिया क्या है? तो क्लोरोक्षार प्रक्रिया जो है, जब सोडियम क्लोराइड के विलयन में विद्युत प्रवाहित किया जाता है तो यह टूटकर सोडियम हाइड्रोक्साइड उत्पन्न करता है। इसी प्रक्रिया को क्लोरोक्षार प्रक्रिया कहते हैं। उसके बाद हम लोग जानते हैं विरंजक चूर्ण के बारे में। विरंजक चूर्ण का जो सूत्र होता है C A O C L two होता है। जब सी ए ओ एच पे सफिक्स टू यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को क्लोरीन से अभिक्रिया कराया जाता है तो विरंजक चूर्ण का निर्माण होता है। इसका इधर अभिक्रिया नीचे दिया गया है। ये जो सी ए ओ एच पे सफिक्स टू है ये कैल्शियम क्लोराइड है, ये सॉरी ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है प्लस क्लोराइड से जब अभी क्लोरीन से अभिक्रिया जब कर रहा है, जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड क्लोरीन से अभिक्रिया कर रहा है तो C A O C L two यानी विरंजक चूर्ण का निर्माण हो रहा है और जल बन रहा है। ठीक है, तो सबको लिखते जाना। अब हम लोग जानते हैं विरंजक चूर्ण का उपयोग। तो विरंजक चूर्ण का निम्न उपयोग है। पहला है कागज़ की फैक्ट्री में, दूसरा है रासायनिक उद्योगों में एक उपचार के रूप में, उसके बाद है पीने वाले जल को जीवाणु रहित बनाने में। ठीक है, उसके बाद हम लोग जानते हैं बेकिंग सोडा का उपयोग। बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र होता है N A H C O three. Baking soda का निम्न उपयोग है भोजन को शीघ्र एवं खास्ता बनाने में। ठीक है, भोजन को मतलब जल्दी बनाने में भी बेकिंग सोडा का उपयोग होता है और खास्ता बनाने में भी बेकिंग सोडा का उपयोग होता है। बेकिंग पाउडर बनाने में बेकिंग सोडा का उपयोग होता है। सोडा अम्ल अग्निशामक बनाने में भी बेकिंग सोडा का उपयोग होता है।
धोने के सोडा का उपयोग, धोने के सोडा का सूत्र जो होता है N A two C O three into ten H two O होता है। ये धोने के सोडा का सूत्र है। ये सब ऑब्जेक्टिव में पूछता है इसका सूत्र, इसलिए याद कर लेना। धोने के सोडा का पहला उपयोग जो है कांच, साबुन तथा कागज उद्योग में होता है। दूसरा उपयोग जो है जल की अस्थायी कठोरता हटाने में होता है। और तीसरा उपयोग है घरों में साफ सफाई के लिए इसका उपयोग होता है। अब हम लोग एक क्रियाकलाप करेंगे, क्या लवण के क्रिस्टल वास्तव में शुष्क है, इसके बारे में जानने के लिए। ये जो आपको दिख रहा है ये है कॉपर सल्फेट, ठीक है। इसे हम लोग गर्म करेंगे और देखेंगे क्या कॉपर सल्फेट का रंग उड़ जाता है और क्यों उड़ता है, क्या कारण है। तो चलिए अभिक्रिया शुरू करते हैं। आप देखना ध्यान से, ये देखो, देखो धीरे धीरे ये अपना रंग उड़ाते जा रहा है। बर, बर्नर जब चालू किए तो देखो ये रंग पूरा उड़ गया है और इधर इधर पानी जम गया है, ठीक है। अब ऐसा क्यों हुआ, इसे जानने के लिए चलिए हम यहाँ इसमें वाटर फिर से देते हैं, ठीक है। वाटर दे दिए, अब देखोगे इसका कलर फिर से वापस आ गया है। अब ऐसा क्यों हुआ, तो किसी भी क्रिस्टल में जो होता है उसमें एक जल होता है, मतलब उसका खुद का जल होता है, ठीक है, जिसके कारण उसमें रंग रहता है। लेकिन जब गर्म करके उसके जल को हम लोग हटा दिए तो वो अपना कलर वाइट कर लिया, लेकिन जब जल हम लोग फिर से दे दिए तो उसका कलर फिर से आ गया। उसे ही कहा जाता है क्रिस्टलन का जल। तो क्रिस्टलन का जल का परिभाषा है लवण के एक सूत्र इकाई में जल के निश्चित अणुओं की संख्या को क्रिस्टलन का जल कहते हैं। अभी हम लोग देखे थे लवण के अंदर कुछ निश्चित संख्या में जल होता है, जिसे गर्म करने पर अगर जो निकल जाता है तो उसका रंग पूरा परिवर्तित हो जाता है, पूरा वाइट हो जाता है। लेकिन फिर से अगर जो जल दे देते हैं तो फिर से उसका रंग आ जाता है। अब नोट करके लिखना है जलीय कॉपर सल्फेट का सूत्र C U S O four into five H two O होता है, ठीक है। उसके बाद लिखना है जिप्सम का सूत्र C A S O four into two H two O होता है। उसके बाद लिखना है प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र C A C O four into half H two O होता है, ठीक है। और प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग भी लिखना है। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग जो है टूटी हुई हड्डियों को सही जगह जोड़ने में किया जाता है, पहला उपयोग है। दूसरा उपयोग है खिलौने बनाने में किया जाता है। तीसरा उपयोग है सजावट का सामान बनाने में किया जाता है। आज का वीडियो यहीं तक रहने देते हैं। कल के वीडियो में हम लोग क्वेश्चन आंसर करेंगे, क्योंकि ये चैप्टर अब समाप्त हो गया है।